आप देख रहे हैं न्यूस चक्रिमया अभिसार शर्मा इस देश का किसान मांग कर रहा है कि मुझे इज़द दो इस देश का युवाई मांग कर रहा है कि मुझे रोज़गार दो मगर जो सरकार, जो पुलिटिकल पार्टी हमें धर्म में, हिंदू-मुसलिम में फसा कर रखना चाहती है कि क्या वाकई वो उनकी मांग को सुनेंगे या एक बार फिर सियासत के चलते उसे अंसुना कर दिया जाएगा दोस्तों, कुछ दिनों पहले तक मुझे इस बात को लेकर चिंता थी कि किसान आंदोलन को क्या होगा, क्या किसान आंदोलन बिखर रहा है मगर देश का किसान, जिसे मीडिया ने लगातार टार्गिट किया है पूरे प्रचारतंत्र ने लगातार टार्गिट किया है वो बार-बार ये प्रमानित कर रहा है कि सरकार के दम के सामने वो किस तरह से अपने सूझभूच से अपनी इमानदारी से अपने आंदोलन को पुनर जीवत कर रहा है और उसके प्रमाण एक एक करके मैं आपके सामने देने वाला हूँ सबसाद पहले दोस्तों संजीव बालियान शामली पह Iranian शामली पहुशते हैं और वहां पर उनके मुर्दाबाद के नारे लगाए जाते हैं इस वीडियो में देखेगा उनके खिलाफ नारे लगाए जा रहे हैं संजीव बालियान बाहर निकलते कहते दस लोगों के नारे लगाने से कोई मुर्दाबाद नहीं हो जाता शायद संदीव बालियान जो सामने हकीकत दिखाई दे रही है जो आइना दिखाई दे रहा है उसे देखने से इंकार कर रहे है ये वीडियो देखिए फिर मैं इसकी चर्चा करूँगा संजी बालियान की मुसीबतें यहां खत नहीं होती है अब ये वीडियो देखिए दोस्तों एक बुज़ुर्ग किसान नेता उन्हें उठने तक में तकलीफ हो रही है संजी बालियान उनसे मिलने गए है ये बुज़ुर्ग किसान नेता उनसे कह रहा है कि तुम यहां से चले जाओ घुलाम मत बनो और बेशक उसके शरीर में कोई ताकत नहीं है मगर वो अपनी आवाज किस आथ में विश्वास से रख रहा है ये आपको सुनना होगा दोस्तों मेरे खाल से इस किसान आंदोलन में हमें बहुत सी खुबसूरत तस्वीरे सामने उभर कर आई है और एक तस्वीर में आपको आगे भी बताऊंगा आपको जुड़े रहना पड़ेगा मेरे साथ मगर दोस्तों इस बुज़र्ग किसान की बात सुनिए बहुत ही खुबसूरत अंदाज में हो कह रहा है गुलाम मत बनो और वो ये भी कह रहा है कि यहां से चले जाओ संजीव बालियान के लिए संदेश है सुनिए संजीव बालियान को दोस्तों इसी तरह से विरोध करना पड़ा और मैं आपको बता दूँ इस बात से ग्रह मंत्री आमिश्या बेहच चिंतित हैं उन्होंने पश्यमी उत्तरपदेश में जितने भी पार्टी के उनके सांसद हैं सब को एक तरह से दोड़ा दिया है कुछ दिनों पहले मैंने बागपत में देखा था कि वहां के जो सांसद हैं सत्पाल सिंग वो पहुँच गए हैं किसान नेताओं से बाचीत कर रहे हैं संजीव बालियान को लगतार विरोध का सामना करना पड़ रहा है और किसान अलग अलग तहीकों से अपनी आवाज बुलन कर रहा है दोस्तों ये विडियो देखिए इस विडियो में आप देखेगा किसान खुद अपनी फसल को बरबाद कर रहा है कहने कोई च्छुटा सा नजारा है दोस्तों मगर ये अपने आप में बहुत ही प्रतिकात्मक है और इस बात से चिंतिद खुद राकेश टिकैथ हैं राकेश टिकैथ ने इस तस्वीर पर इस वीडियो पर क्या ट्वीट किया है आपके स्क्रीन्स पर किसान से अपील है कि ऐसा मत करें ये करने के लिए नहीं कहा गया था जानता वो नहीं जानती कि वो किस तरह से खुद के लिए कबर खोद रही है गड़ा खोद रही है दोस्तों किसान अपने अपने अंदाज में आंदोलन कर रहा है अपने खुबसूरत अंदाज में अपना संदेश दे रहा है आपको ये राली देखनी पड़ेगी किसानों क बताया जा रहा है कि देड़ लाग से दो लाग किसान यहाँ खटा हुए मगर आप इस वीडियो को देखिए जैसे जैसे ड्रोन के जरीए कैमरा जो है वो शिफ्ट होता है आप देखी का भीड में अचानक एक सीमा खिच जाती है एक पंक्ती खिच जाती एक तरफ पीला रंग एक तरफ सफेद रंग आप जानते हैं पीला और सफेद रंग क्या है पीला रंग जो है वो महिलाओं का रंग है यानि कि महिलाएं वहाँ मौझूद है और जो सफेद रंग है वो पुरुशों का रंग है यानिकी महिलाएं भी कपूर थला में पूरे दमखं के साथ इस आंदोलन में मौजूद हैं और ये देखिए अपने आप में कितना खूबसूरत रंग दिखाई दे रहा है मैंने इस कारिकर में जो आपको तमाम मिसाली दी हैं ये तमाम प्रतीक हैं ये रालीज हैं किसान जानता है कि उसे बदनाम करने का पूरा प्रयास किया गया है कई रहसमय ताक्तें उसके किसान आंदोलन कुछ 26 जनवरी में आ गई थी बदनाम करने के लिए जब लाल किले में कुछ लोग प्रवेश कर गए थे ताकि उस वक्त भी मैं फिर दोराना चाहता हूँ बार बार दोराता हूँ निशान सहाब का जंडा फैराने से तिरंगे का अपमान नहीं होता मगर वहाँ पर निशान सहाब का जंडा नहीं फैराया जाना चाहिए था तो मैं जो आपको लगातार बता रहा हूँ दोस्तों किसान अपने तरीके से अपनी बात रख रहा है मगर आगे क्या अब किसान क्या करेगा एक एक करके मैं आपको तमाम चीज़े पताना चाहता हूँ 23 फरवरी को किसान मनाएगा पगडी सम्हाल दिवस आप जानते होंगे पगडी समाल जटा ये आहवान किसी और ने नहीं बलकि भगत सिंग ने दिया था जब वो अंग्रेजों के खिलाफ संगर्ष कर रहे थे पगडी समाल जटा और पगडी समाल से जुड़ा हुआ है जुड़ी हुई है किसान की इज़त उसकी अस्मिता और कही नहीं कही किसान जो है वो अपने आंदोलन को अपनी अस्मिता से जोड़ रहा है 23 फरवरी को उसके बाद 24 फरवरी को दमन विरोधी दिवस और मैं आपको ये बतलाना चाहूँगा, इस दिन किसान राश्चपती कोविंद को एक विज्यापन सौपने वाले हैं, दमन विरोधी दिवस, क्योंकि किसान जानता है कि वो लगातार किस तरह से मुश्किलात का सामना कर रहा है, इसके बाद 26 वरवरी को युवा किसान दिव जी हाँ, युवा किसान दिवस मनाया जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं कि सिंगू बॉर्डर पर, घाजिपूर बॉर्डर पर ना सिर्फ बुजर्ग किसान मौजूद हैं, बलकि युवा किसान भी बड़ी तादाद में मौजूद हैं, और कई लोगों की मौते हुई हैं जिनमें 20, 21, 23, 24 साल के कई किसान थे, जो कड़कडाती ठंड में हाइपो थर्मिया की वज़े से जिनकी मौत हो गए, 27 फरवरी को किसान और मजदूरों की बड़ी तादाद में दिल्ली की सीमाओ का रुख वो करने वाले हैं, यानि कि किसान और मजदूर दोनों हाथ मिला हैं, आज मैं केंदर सरकार से सवाल पूछना चाहता हूँ कि आपके सामने जो हकीकत दिखाई दे रही है, क्या उसको लेकर आप आँख मूंदे बैठे रह सकते हैं, और मैं कुछ और कहना चाहता हूँ दोस्तों, आपकी स्क्रीन्स पर एक खबर देखे, एंडी टीवी की इस खबर के मताबिक अब तक किसान आंदोलन में 248 किसानों की मौत हो चुकी है, सिंगु बॉर्डर पर या घाजिपूर बॉर्डर पर यान की जहां जहां किसान आंदोलन कर रहा है, मैं नहीं बूला हूँ हर्याना के क्रिशी मंत्री ने का कहा था, कि ये 200 किसान तो वैसे से कानून नहीं हटाये जाते, तो मैं नरेंद्र तोमर जी से पूछना चाहता हूँ, जो मेरे हिसाब से एक नहायती सभ्य इंसान है, जिस तरह से किसानों को बदनाम किया जाता है, क्या आप उससे मूँ मोड सकते हैं, जिस तरह से किसानों को भड़काया जाता है, जहां व शक्स प्यूश गोईल भी शामिल है और प्यूश गोईल ने बयान दिया था कि जब ये किसान नकसलियों अर्बन नकसलियों के गिरफ्ट से बाहर आ जाएगा तब उसे किसान बिलके फाइदे दिखने शुरू हो जाएंगे जो आदमी बाचीत कर रहा है किसानों के साथ वो आपसे बात करके हमेशा अच्छा लगता है मुझे लगता है किसान भी जब बाचीत कर रहा है ना तो नरेंद्र तोमर के हाव भाव से उनकी अंदाजे बयां से उसे बहुत जादा दिक्कत नहीं है मगर इसी बाचीत में प्यूश गोईल भी है वो प्यूश गोईल जिनके कि जो नेत्रत करते हैं इनका ट्विटर में एक अकाउंट है प्यूश गोईल अफिस और प्यूश गोईल अफिस जो है जो एक वेरिफाइड अकाउंट है वो करीब 1,00,000 से ज्यादा गाली गलोज करने वाले ट्विटर ट्रोल्स को फॉलू करता है कई ऐसे लोगं को फॉ आपकी का जानता हूं, सब की पोल खोल सकता हूं, ऐसे बाचीत होती है क्या? तो मैं कहना चाहता हूं कि जब आप ये कहते हैं कि दबाव डालने से, विरोध करने से आप किसान कानून वापिस नहीं ले सकते, तो आपके अपने तेवर क्या? क्या आप उससे मूँ मोड सकते हैं? क्या आप अखीकत से मूँ मोड सकते हैं? दोस्तों मैं आपको बतलाना चाहता हूं कि आज किसानों के समर्थन में आरजेडी के नेता तेजस्वी यादव भी ट्रैक्टर में सवार होकर जो हैं वो विदान सवा पहुंचुए विडियो देखिए और फिर मैं इसकी राजनीते के अहमियत की बात करूँगा ये क्या बतला रहा है कि तेजस्वी यादव ट्रैक्टर के प्रतीक का इस्तिमाल कर रहे हैं विदान सवा पहुंचने के लिए ये क्या बतला रहा है? ये ये बतला रहा है कि भारती जहनता पार्टी के लिए सिर्फ पश्मी उत्तरपदेश में मुश्किल नहीं है तेजस्वी यादव सरीखे नेता जो हैं वो लोग बिहार में किसानों का मुद्दावी दमखम से उठाने वाले हैं और उठा रहे हैं बीजेपी इस से मुँ नहीं मोड सकती और साथी भारती जनता पार्टी युवाओं के मुद्दी से अपना मुँ नहीं मोड सकती और क्यों मैं आपको बताता हूँ? आपके स्क्रीन्स पर दोस्तों कल राहूल गांधी ने एक ट्वीट किया था क्योंकि कल ट्विटर पर लगातार जो है ट्रेंड कर रहा था मोधी रोजगार दो मैं आपको बतलाना चाहूंगा इस मुद्दे को किसी और ने नहीं बलकि वाइनाट से कॉंग्रेस के सांसद राहूल गांधी ने भी अपना समर्थन जतलाया है मगर आपको इस सवाल करना पढ़ेगा दोस्तों कि आखिर युवा क्यूं सड़क पर मौझूद है युवा सड़क पर इसलिए मौझूद है दोस्तों क्योंकि उसे रोजगार नहीं मिल रहा है क्योंकि पिछले 50 सालों में रोजगार को लेकर सबसे बत्तर हाला थे और कल अगर ट्विटर पर ये बाद ट्रेंट कर रही थी कि युवा जो है वो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी से रोजगार मांग रहा था तो उसे समझने के लिए मैं आपको कुछ पढ़के सुनाना चाता हूँ जो आपकी स्क्रीन्स पर है तैयारी कर रहे चात्रों का कहना है कि करमचारियों का चैन करने वाली संस्थान स्टाफ सेलेक्शन कमिशन अब स्लो सेलेक्शन कमिशन बन गया है परीक्षा में पारदर्शिता पर भी सवाल उठाये जा रहे हैं 25 फरवरी से छात्र इस मुहिम की शुरुआत कर रहे हैं प्रतियोगिता की पढ़ाई कर रहे छात्र और पढ़ा रहे शिक्षक भी केंद्र और चैन आयोक के खिलाफ हैं इसमें आनलाइन कोचिंग और कई वेबसाइट के माध्यम से पढ़ा रहे शिक्षक ने भी हला बोल का एलान किया है और मैं आपको बता दूँ कि आने वाले दिनों में जी हां आने वाले दिनों में भी इस आंदोलन को जह है वो उग्र किया जाने वाला है क्योंकि स्टाफ सिलेक्शन कमिटी जो की कर्मचारियों का चैन करता है ये पूरी की पूरी प्रक्रिया जो है इस पर लगातार आंदोलन कारी सवाल उठा रहे हैं वो युवा जो परेशान है रोजगार को लेकर क्योंकि देखिए सच तो ये है कि इसी भारती जहता पार्टी ने इस बात का वादा किया था सत्ता में आने से पहले कि हम एक साल में करीब दो करोड रोजगार देंगे अब वो तो दूर की बात रही मगर मैं हर बार जब भी मैं देखता हूँ कि भारती जहता पार्टी की नेताओं से सवाल किया जाता है तो वो अकसर गोल पो शिफ्ट कर देते हैं वो कह देतें नहीं रोजगार तो मिल रहा है मगर इस तरह से मिल रहा है उस तरह से मिल रहा है जो बुन्यादी वादा था इनका युवाओं को लेकर उस से ये पूरी तरह से पीछे हट गए हैं तो ना किसान खुश है और ना युवा खुश है मगर हकीकत यह भी है दोस्तों कि इस सरकार के पास एक तुरुप का पत्ता है और तुरुप का पत्ता है धर्म वो तुरुप का पत्ता है हिंदू-मुस्लिम सियासत और जहां पर भी वो कमजोर पढ़ने लगते हैं उस सियासत का दाओ खेल देते हैं मैं आपको एक बात बतलाना चाहूँगा, कई लोग कह रहे हैं कि इस वक जो पश्चमी उत्तर प्रदेश में किसान आंदोलन चल रहा है न, वो एतिहासिक है, क्योंकि जाट और मुसल्मान एक साथ आ गये हैं, 2013 में जो दंगे हुए थे, उसमें जाट और मुसल्मान एक दू करने लगते हैं, तब भूल जाते हैं कि किन मुद्दो पर हम साथ आये थे, ये बदल गया है 2015 के बाद, इसलिए जो लोग इसे बहुत करांतिकारी बता रहे हैं, मुझे उससे बहुत ज्यादा उमीद नहीं है, मैं उमीद करता हूँ कि पश्चमी उत्तर प्रदेश के किसा मुझे घलत साबित करेंगे, उत्तर प्रदेश की जनता मुझे घलत साबित करेंगे, निउस चक्र में बस इतना ही, अभिसार शर्मा को दीजे अजासत, नमस्कार